पिछली कुछ समय से बॉलीवुद एक्त्रेस श्रधा कपूर और उनके कथित बॉयफ्रेंद रोहन श्रेश्था चर्चा में हैं। रोहन, पॉपुलर फोर्टोग्राफर राकेश श्रेश्था के बेते हैं और नेपाल के फेमस फुटबॉलर हैं। सोशल मीडिया पर इनको लेकर खबरें आ रही थी कि श्रधा और रोहन अगले साल 2020 में शादी कर सकते हैं। रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि ये दोनों लगभग दो सालों से एक दोसरे को देट कर रहे हैं और अब अपने रिलेशनशिप को ऑफिशेली करना चाहते हैं। रिपोर्ट में कहा गया था कि श्रधा की मा शिवांगी कपूर पहले ही शादी की तैयारियों में बिजी हैं और शादी के इवेंट के बारे में प्लानिंग कर रही हैं। हाला कि एक प्रेस के पिता शक्ती कपूर ने इन खबरों को अफ़वाह बताया है। एक यूज एजिंसी की रिपोर्ट के अनुसार श्रधा की शादी की खबरों को नकारते हुए कहा कि ये सब अखवाहे हैं। कुछ समय पहले भी जब शक्ती कपूर से जब श्रधा और रोहन की शादी के बारे में पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि अगले चार से पांच सालों तक श्रधा का शादी करने का कोई इरादा नहीं है।